नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया जल्दी से जाएं और सब्सक्राइब करें तो बाजू में जो बेल आइकन है उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि CGPSC और VYAPAM की लेटेस्ट अपडेट आपको इस माध्यम से जल्दी मिल सके। जिन्होंने मेरा फेसबुक और telegram channel ज्वाइन नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले, ग्रामीण विकास से क्या खबर निकल के आ रही है उस पर बात करने वाले। तो चलिए हम वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग जो है एसीएफ से रिलेटेड बोलना चाहिए मुझसे पूछ रहे थे कि एग्ज़ाम डेट के बारे में, उसके उसमें क्या अपडेट मिली है उस बारे में। तो मैं उन सभी को यही बताना चाहूँगा कि देखिए, एसीएफ जो है, एसीएफ में बहुत सारे लोग जो बोल रहे थे कि एसीएफ की फ़ाइल मंत्रालय में गई है और मंत्रालय से वो राजपत्र में प्रकाशित होगी उसकी योग्यता, उसके बाद जो है CGPSC नोटिफिकेशन निकालेगा, ऐसा लोग बोल रहे थे। जो CGPSC से जो खबर आ रही है, देखिए ये सत्य है कि CGPSC से एक प्रति जो है वो योग्यता से रिलेटेड मंत्रालय में गई हुई है, परंतु यहाँ पे बात ऐसी है कि CGPSC ये बिल्कुल भी वेट नहीं करेगा कि वो राजपत्र में प्रकाशित हो और उसके बाद फिर वो उसमें नोटिफिकेशन निकाले। पहली बात, क्योंकि हाई कोर्ट ने CGPSC को आदेश दिया है कि आप इसकी योग्यता में संशोधन करें और फिर पुनः कृषि वाले को कृषि की योग्यता जो रखते हैं उसके लिए आप पोर्टल चालू रखें। पहली बात तो CGPSC ये जो पोर्टल है वो इस चीज़ का वेट नहीं करेगा कि ये पहले राजपत्र में प्रकाशित हो और उसके बाद फिर वो बोलना चाहिए हम नोटिफिकेशन निकालें। CGPSC कभी भी इसके लिए जो नोटिफिकेशन या पोर्टल खोल सकता है। और याद रखिए, ये जो पोर्टल खुलेगा सिर्फ और सिर्फ कृषि वालों के लिए खुलेगा। अगर आप लोग दुविधा में होंगे कि ये सभी लोग भर सकते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो अभी फ़िलहाल जो खबर निकल के आ रही है, देखिए CGPSC किसी एक इंसान की नहीं है, वहाँ पे जिस जहाँ से जो खबर निकल के आ रही है, हो सकता है बाद में निर्णय बदला भी जा सकता है, छात्रों का अगर विरोध होता है या कुछ और भी दिक्कतें होती है तो हो सकता है विरोध बदला भी जा सकता है, सभी के लिए पोर्टल खुल जाएगा। लेकिन फिलहाल जो अभी के लिए खबर निकल के आ रही है वो यही है कि CGPSC कभी भी पोर्टल ओपन कर सकता है एग्रीकल्चर वालों के लिए और फिर एग्ज़ाम ले लेगा। पहली बात तो लोग जो असमंजस में थे कि पहले राजपत्र में प्रकाशित होगा उसके बाद जो है वो जो CGPSC नोटिफिकेशन निकालेगा, तो ये पूरी की तरह से गलत बात है। CGPSC बिल्कुल भी इस चीज़ का वेट नहीं करेगा, वो पहले पोर्टल खोल लेगा। रही बात राजपत्र में प्रकाशित होने की बात, तो देखिए आप सभी को मालूम है कि जब CGPSC जो CGPSC ACF की वैकेंसी निकलने वाली थी तो उसके पहले एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री विषय को जोड़कर राजपत्र में प्रकाशित किया गया था। उसी प्रकार से अगर राज्य जो बोलना चाहिए मंत्रालय या राज्य सरकार चाहे तो वहाँ पे राजपत्र में प्रकाशित अभी भी कर सकता है, और या फिर जब भी वैकेंसी आएगी एसीएफ की आने वाले समय में तो उसके पहले जो है वो राजपत्र में प्रकाशित कर देगा, उसमें लिख देगा कि भाई नहीं, एग्रीकल्चर वाले भी इस पोस्ट के लिए मान्य है।
बस इसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है, CGPSC कभी भी पोर्टल चालू कर सकता है, आप लोग ये ध्यान रखिए। अब रही बात इसके एग्ज़ाम की, तो एग्ज़ाम में देखिए ये महत्वपूर्ण बात जो निकल के आई है वो ये है कि मेंस होने वाला है 2020 का CGPSC का, उसके बाद ही ये एग्ज़ाम होगा। तो ये मेंस वालों के लिए बहुत अच्छी खबर है, जो मेंस की तैयारी के साथ साथ अगर एसीएफ की भी तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी जो है वो समय मिलेगा। तो यहाँ पे यही चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब जिस प्रकार से एसीएफ का जो अपडेट मेरे पास आता है मैं आप लोग को दे पाता हूँ। बहुत जल्द आपको एसीएफ का जो पोर्टल है वो आपको ओपन होते हुए दिखेगा, ये महत्वपूर्ण बात है। जो CGPSC मेंस की भी जो डेट है वो बहुत जल्द आपके सामने आने वाली है, तो आप लोग इस चीज़ के लिए रेडी रहे। बहुत जल्द आपको कभी भी नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। तो यही अपडेट देना था। दूसरी महत्वपूर्ण ग्रामीण विकास विभाग से जो महत्वपूर्ण खबर है कि देखिए ग्रामीण विकास विभाग में 125 पदों के लिए ड्राफ्टमैन के लिए भर्ती हुई थी, इसका सभी प्रोसेस हो चुका था। वित्त विभाग से जब वैकेंसी आई थी तो वित्त विभाग से परमिशन मिला था, परंतु फिर जब सब कुछ हो गया, साक्षात्कार हो गया, उसके बावजूद बोलना चाहिए इसमें भर्ती नहीं हो पाई और फिर जो है इसको लटका दिया गया और फिर इसे जो फाइल है इसको वित्त विभाग में परमिशन के लिए गया है और जैसा ही वित्त विभाग से परमिशन मिलेगा इस पर जो बोलना चाहिए भर्ती होगी। तो जो लोग मुझे पूछ रहे थे कि ड्राफ्टमैन की वैकेंसी आएगी, तो अभी फ़िलहाल तो उन्हीं की भर्ती नहीं हो पाई है, तो नई भर्ती जो है ड्राफ्टमैन की मुश्किल है। आने वाले जब इनकी भर्ती हो जाएगी तो बिल्कुल ड्राफ्टमैन की वैकेंसी निकलेगी। लेकिन उसके बाद जो महत्वपूर्ण खबर ये है कि छत्तीसगढ़ के लिए, बेरोजगारों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है कि छत्तीसगढ़ में जो गवर्नमेंट है, राज्य सरकार है, जिन्होंने पच्चीस सौ रुपये देने का वादा किया था, तो उससे जो है देखिए राज्य आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, राज्य सरकार किस प्रकार का बोलना चाहिए आंकड़े टटोल रही है, आंकड़े एकत्रित कर रही है और इसी के संबंध में आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी और राज्य सरकार आपको पच्चीस सौ रुपये भी एक क्राइटेरिया के तहत दे सकती है। तो ये आप बेरोजगारों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि राज्य सरकार पच्चीस सौ रुपये जो है वो बेरोजगारी भत्ता देने के बारे में सोच रही है। तो देखिए आप हम सभी को मालूम है कि हमको बेरोजगारी भत्ता से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमको सरकारी नौकरी चाहते हैं। तो अब राज्य सरकार इस तरफ कदम उठा रही है तो वो भी चाहेगी कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी नौकरी प्राप्त कर सके और इसके लिए वैकेंसियाँ भर भर के निकालने वाली है। तो आप लोग इस चीज़ के लिए रेडी रहिए कि वैकेंसियाँ बहुत जल्द निकलेगी। देखिए आप सभी के पास इस नकारात्मक माहौल में अगर कोई पॉजिटिव चीज़ें मिल रही है तो आप उसे जल्दी से ग्रहण करें, क्योंकि देखिए नकारात्मक होने के लिए आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं और सकारात्मक होने के लिए आपको बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। तो आप लोग सकारात्मक रहे और सकारात्मक सोच के साथ अपना काम करें, क्योंकि सकारात्मक सोच ही आपके पास पहुंचा पाएगी।
और अगर नकारात्मक रहेंगे तो आप फिर नकारात्मक ही रहेंगे, आपके साथ भी नकारात्मक होगा, इसी कारण सकारात्मक रहें। और अब आज हम बहुत ही जो रोज़गार निकला है हम उस बारे में बात करते हैं। तो जैसे आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, देखिए अपने हो रहा होगा टेक्नीशियन, अप्रेंटिस और फार्मासिस्ट के पदों पर रोज़गार के अवसर। तो यहाँ पे सूक्ष्म जीव प्रौद्योगिकी संस्थान और विरार शहर महानगर में 440 भर्तियाँ, एचएल में भर्तियाँ, ओएनजीसी में भर्तियाँ। तो आप क्या करेंगे, इनकी जो साइट में जाके आप देख सकते हैं। मेरा काम था आपको भर्ती से संबंधित जानकारी देना। अब ये आपका काम है कि आप इनकी साइट पे जाइए और फिर वहाँ से आप पूरी जानकारी ले लीजिए। अगर आपको नौकरी पाना है तो आपको इतना तो करना ही पड़ेगा। तो आज का जो वीडियो है यहीं तक। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।